इसलिए कहा जाता है किसी को जाने बिना उस पर अपनी राय मत बनाईए कभी मत बनाईए हमेशा याद रखेंगा किसी को जाने बिना उनकी कहानी जाने बिना उन पर अपनी राय मत बनाईए हर चमकती चीज सोना नहीं होती ये दोनों तरफा है, चलो हर चमकती चीज सोना का मतलब हुआ कि किसी पर जल्दी से भरोसा नहीं करना लेकिन दूसरी तरफ यही है, कि आप दूर से किसी चीज़ को देख कर या एक दो हरकत से आप किसी पर अपनी राए ना बना ले कि यह ऐसा है वैसा है, बहुत अच्छी कहानी में आपको सुनाती हूँ, एक बार एक माता पिता अपने पुत्र के साथ ट्रेन से जा रहे थे, तो सामने वाली सीट पर एक पती-पत्नी बैठे थे, और बेटा यानि अच्छा बड़ा है, 19-20 साल का लड़का है, तो हर थोड़ी देर में वो बार-बार कह रहा है, कि देखो कितना सुन्दर पेड़ गया है, फिर कभी वो कुछा है, तो देखो ये कितना सुन्दर बादल है, हर थोड़ी देर में वो छोटी ऐसी ऐसी चीज़ें को बता रहा है, जो सब हम रोजाना देखते हैं, जो रोज देख कर खुश होते हैं एक बार दो बार तीन बार अंत में जोड़े ने कहा उस पिता से क्या आप अपने बेटे को अच्छे डॉक्टर को क्यों नहीं दिखाते हैं पिता ने का वो ही तो किया है मैं इसे तो आ रहे हैं ले मतलब बोले मेरा बेटा बच्पन से अंधा था आज उसको आखे मिली इसी उसको हर एक चीज इतनी अच्छी लग रही है क्योंकि वो पहली बार देख रहा इस दुनिया को इन रंगों को अब माल लीजे उस जोड़े ने प्रश्न कर लिया तो उनको पता चल गया नहीं पता चलता तो गर जाकर क्या कह रहे होते हैं क्या पागल बेटा था, कह रहे होते की नहीं, तो किसी को जाने बिना, उनकी कहानी जाने बिना, उन पर अपनी राये मत बनाए, उनकी क्या कहानी है, आपको क्या पता है?